नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel पे। आज फिर से मैं आप सभी के लिए क्लास ट्वेल्थ Geography भूगोल और ये Chapter 7 है जिसका नाम है तृतीयक और चतुर्थ क्रियाकलाप। इससे पहले हमने प्राथमिक क्रियाकलापों को देखा था, द्वितीय क्रियाकलापों को देखा था। आज हमारा Chapter जो है वो तृतीयक और चतुर्थ क्रियाकलाप के बारे में है और ये Chapter 7 है क्लास ट्वेल्थ का Geography. साथ ही साथ मैं ये भी बता दूं आप लोगों को कि Chapter 1 से लेके Chapter 6 तक के वीडियोस ऑलरेडी कंप्लीट हो चुके हैं, हमारे चैनल पे अपलोड किए जा चुके हैं और इसके प्लेलिस्ट भी तैयार किए गए हैं। यदि आप इससे पहले के चैप्टरों को नहीं देखा तो जरूर देखें ताकि आपको आगे आने वाले जितने भी Chapter हैं वो आसानी से समझ में आए। तो आइए शुरुआत करते हैं class 12 geography chapter 7 जिसका नाम है तृतीयक और चतुर्थ क्रियाकलाप। इसके सबसे पहले स्लाइड में हम इसके तृतीयक क्रियाकलाप के बारे में ही जान लेते हैं कि तृतीयक क्रियाकलाप क्या होता है। देखिए, तृतीयक क्रियाकलाप अर्थात काम का संबंध जो है वो अमूर्त सेवाओं से है। इसमें विभिन्न प्रकार की सेवाओं को सम्मिलित किया जाता है अर्थात जोड़ा जाता है, शामिल किया जाता है। तृतीयक व्यवसायों में वस्तुओं का उत्पादन नहीं होता। अगर हम तृतीयक व्यवसाय या क्रियाकलाप की बात कर ले तो यहाँ पे वस्तु को नहीं बनाया जाता। यहाँ पे क्या क्या आता है तो शिक्षण कार्य आता है। जितने भी कोचिंग इंस्टीट्यूट या जैसे आपको मैं अभी पढ़ा रहा हूँ, ये सारी चीजें जो हैं ये तृतीयक क्रियाकलाप के उदाहरण है। इसके अलावा बैंकिंग, बैंकिंग जिसमें हम पैसा वगैरह जमा करते हैं, लेन देन का जो हमारा वित्तीय जगह होता है, ये इसके उदाहरण में आते हैं। इसके बाद परिवहन एवं संचार, वाणिज्य का व्यापार आदि तृतीयक क्रियाकलाप में आता है। अगर आपसे पूछा जाए कि तृतीयक क्रियाकलापों का वर्गीकरण कैसे होगा तो आप बताएंगे इसमें व्यापार होता है, परिवहन होता है, संचार होता है और अन्य सेवाएं होती है। लेकिन एक बात याद रखिएगा, यहाँ पे उत्पादन नहीं होता है, ये बिल्कुल ध्यान में रखिएगा कि तृतीयक क्रियाकलाप में हम वस्तु का उत्पादन नहीं करते हैं। यहाँ पे शिक्षण कार्य होता है, बैंकिंग होता है, परिवहन होता है, संचार होता है, व्यापार होता है, बस उत्पादन नहीं होता। तो ये हमारा तृतीय क्रियाकलाप के बारे में था। अगले स्लाइड में बढ़ते हैं। अगला स्लाइड हमारा कहता है व्यापार क्या है, बिजनेस क्या है। तो देखिए, वस्तुओं का, किसी भी प्रकार के वस्तुओं का क्रय अर्थात खरीदना और विक्रय अर्थात बेचना, यानी कि खरीदने और बेचने को हम क्या कहते हैं, व्यापार कहते हैं। और यही क्या कहा जाता है, व्यापार कहा जाता है। यह मुख्य रूप से दो प्रकार का होता है। व्यापार की अगर बात कर लें तो यह मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं। पहला है थोक व्यापार, दूसरा है फुटकर व्यापार। थोक व्यापार के बारे में जान लेते हैं। इस व्यापार को वे बिचौलिए स्थापित करते हैं जो विनिर्मिता विनिर्माताओं से सीधे सामान उपलब्ध करवाते हैं। आपने कई बार बाजारों में दलालों को देखा होगा।
इन्हीं को हम बिचौलिए भी कहते हैं। इसे पूरी प्रक्रिया से बड़ी संख्या में लोग संलग्न होते हैं। इसमें एक दो नहीं, बहुत ज्यादा लोग इसमें संलग्न होते हैं एवं रोजगार भी प्राप्त करते हैं। इससे वो अपने पैसे भी कमाते हैं, अपने परिवार का गुजारा भी करते हैं। ये तो थोक व्यापार के बारे में था। अब हम फुटकर व्यापार के बारे में बात कर लेते हैं। इस व्यापार में क्या होता है, उपभोक्ता जो भोगी है वो वस्तुओं को प्रत्यक्ष रूप से खरीदता है, मतलब डायरेक्टली जाके अगले से वो वस्तु खरीदता है। इसके अंतर्गत क्या आता है, फुटकर दुकानें, रेड़ी वाले आदि। मतलब कि अब आपको सब्जी लेना है तो आप क्या करते हो, जाते हो डायरेक्ट रेड़ी वाले से सब्जी लेके आ जाते हो। छोटे दुकान से जाके चाय पत्ती, चीनी, दूध कुछ भी लेके आना होता है तो हम ये सारी चीजें डायरेक्ट प्रत्यक्ष रूप से जाके खरीद के ले आते हैं। तो ये हमारा फुटकर व्यापार के बारे में था। अगले स्लाइड में हमें पढ़ना है ग्रामीण विपणन केंद्र एवं नगरीय विपणन केंद्र में क्या अंतर है। ग्रामीण विपणन केंद्र और नगरीय मतलब सिटी के जो विपणन केंद्र होते हैं उसमें क्या अंतर होता है। तो देखिए, सबसे पहले हम ग्रामीण विपणन केंद्र के बारे में जान लेते हैं। ये केंद्र क्या होता है, बस्तियों का पोषण करता है, क्योंकि गांव में है तो आपको पता है ना, गांव से रिलेटेड लोगों का ही ये भरण पोषण करेगा। और दूसरा जो है इसमें ये केंद्र स्थानीय संग्रहण और वितरण केंद्र की सेवाएं प्रदान करते हैं। ये केंद्र मतलब जो ये बनाए जाते हैं विपणन केंद्र, ये वहां के मतलब नजदीकी लोगों के अंदर सेवाएं प्रदान करते हैं, क्योंकि गांव का एरिया है और यहाँ पे बस्तियां दूर दूर भी होती है, शहर की तरफ बहुत ज्यादा झुंड और बहुत ज्यादा घनत्व तो नहीं होता, इसलिए ये वितरण सेवाएं यहाँ पे प्रदान करते हैं। तीसरा पॉइंट है, इन केंद्रों पर व्यक्तिगत और व्यावसायिक सेवाएं सुविकसित नहीं होती है, मतलब बहुत ज्यादा कोई हाई क्वालिटी की चीजें नहीं होती, क्योंकि ये गांव के चीजों को देखा जाता है तो यहाँ पे जो व्यावसायिक सेवा है या व्यक्तिगत सेवा जो है वो बहुत ज्यादा विकसित नहीं होती है। अगला पॉइंट है, ये केंद्र जो है, कौन सा केंद्र, ग्रामीण विपणन केंद्र, ये केवल स्थानीय ग्रामीण आवश्यकताओं की ही पूर्ति कर सकते हैं। जो स्थानीय वहां पे लोगों को जरूरी है वही चीजों को ये पूर्ति करते हैं। तो ये हमारा ग्रामीण विपणन केंद्र था। अब हम व्यापारिक केंद्र के बारे में जान लेते हैं। व्यापार और वाणिज्य का सारा काम जो है, व्यापार और वाणिज्य का जितने भी टोटल काम होते हैं वो कस्बों और नगरों में होता है, जिन्हें व्यापारिक केंद्र कहा जाते हैं, जिसे हम हब भी कहते हैं। हब के नाम से आप समझ लीजिए, हब का मतलब होता है जहां पे ज्यादातर व्यापार से जुड़ी हुई चीजों को ही किया जाता है। तो ये सारा काम कहाँ होता है, कस्बों और नगरों में होता है, मतलब सिटी में होता है। तो इसे हम व्यापारिक केंद्र कहते हैं। व्यापार के स्थान की अगर बात कर लें तो ग्रामीण विपणन केंद्र है, नगरीय बाजार केंद्र है, आवधिक बाजारें हैं। तो ये सारी चीजें जो हैं वो व्यापार के स्थान के रूप में जाना जाता है। इसमें सबसे पहला पॉइंट जो है वो कहता है ग्रामीण विपणन केंद्र। तो देखिए ये अर्ध नगरीय केंद्र होते हैं, मतलब शहर जैसे तो नहीं होते लेकिन शहर के कुछ गुण तो इनके अंदर होते हैं, क्योंकि ये निकटवर्ती वस्तुओं का पोषण करते हैं। इसमें से अधिकांश केंद्रों में थोक बाजार और फुटकर व्यापार क्षेत्र भी होते हैं। यहाँ पे थोक का काम भी होता है, फुटकर का भी काम होता है। कहाँ पे? ग्रामीण विपणन केंद्र के आसपास, क्योंकि यहाँ पे भी तो लोगों को चीजों की जरूरत होती है ना, तो ये व्यापार के स्थान के रूप में जाने जाते हैं। दूसरे नंबर पे आता है नगरीय बाजार केंद्र। तो नगरीय बाजार केंद्रों में और अधिक विशिष्टीकृत नगरीय सेवाएं मिलती है। ये नगरों में स्थित होते हैं और नगरवासियों की सेवा करते हैं। वहीं पे अगर हम आवधिक बाजार की बात कर लें तो जिन ग्रामीण क्षेत्रों में नियमित बाजार नहीं होते वहां पर विभिन्न कालिक अंतराल पर स्थानीय आवधिक बाजार लगाए जाते हैं। ये साप्ताहिक या पाक्षिक होते हैं जो आसपास के ग्रामीण लोगों की आवश्यकताओं को पूरा करते हैं। ये हमारा आवधिक बाजार के बारे में था। अब हम बात कर लेंगे नगरीय विपणन केंद्र के बारे में। नगरीय विपणन केंद्र से आप क्या समझते हैं? तो देखिए ये केंद्र क्या होता है, अधिक विशिष्टीकृत नगरीय सेवाएं प्रदान करता है। सबसे पहले तो ये नगरों में अपनी सेवाओं को प्रदान करता है और अधिक विशिष्टीकृत होता है, मतलब ज्यादा अच्छे होते हैं। ये केंद्र जो होता है ये स्थानीय सेवाओं के साथ साथ विशिष्टीकृत वस्तु एवं सेवाएं प्रदान करते हैं शहरों में, नगरों में। ये केंद्र विनिर्मित वस्तुएं प्रदान करते हैं। विनिर्मित वस्तुओं का प्रदान करना भी नगरीय विपणन केंद्र के कार्य के रूप में जाना जाता है। ये केंद्र व्यावसायिक सेवा जैसे कि अध्यापक, वकील, परामर्शदाता एवं चिकित्सक की सेवाएं भी प्रदान करते हैं। तो ये नगरीय विपणन केंद्र की विशेषताओं के बारे में भी आप कह सकते हैं। अब हम बात करेंगे परिवहन के बारे में। तो देखिए वस्तु और व्यक्ति को एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में लाने और ले जाने की सेवा को परिवहन कहा जाता है। जब हम एक स्थान से दूसरे स्थान तक किसी वस्तु को, किसी सेवा को अगर आप ले जाते हैं और लाते हैं तो ये हमारा परिवहन कहलाता है। परिवहन सबसे मुख्य सेवाओं में से एक है, बाकी सभी सेवाएं प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से परिवहन पर ही निर्भर करती है। परिवहन को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं? तो भू क्षेत्र है, विकास का स्तर है, परिवहन के साधनों की उपलब्धता है, मार्गों की स्थिति है और मांग है। ये कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो परिवहन को प्रभावित करने वाले कारक के रूप में जाने जाते हैं। अगला स्लाइड कहता है परिवहन में नोड और योजक का क्या अर्थ है। देखिए दो अथवा अधिक मार्गों का संधि। दो या अधिक मार्गों का संधि मतलब एक रास्ता इधर से इधर, इधर से इधर या एक रास्ता इधर से इधर जा रहा हो। और ये जो केंद्र है ना, ये स्थल जो है वो उद्गम बिंदु अथवा मार्ग के सहारे कोई बड़ा कस्बा या शहर नोर होता है। प्रत्येक शहर जो दो नोरों को जोड़ती है, ये क्या कहलाता है? योजक कहलाता है। इन चीजों को ध्यान दीजिएगा कि नोर और योजक क्या होता है, क्योंकि एग्जाम के लिए वीवीआई पॉइंट है, एग्जाम में ये पूछा जा सकता है। यहीं पे अगर पर्यटन की बात कर ले तो पर्यटन एक यात्रा है जो व्यापार की बजाय आमोद प्रमोद के उद्देश्य से अधिक की जाती है। पर्यटन में लोग अपने निवास स्थान जहां पे वो रहते हैं ना एवं कार्य स्थल जहां पे वो काम करते हैं, वो अस्थायी तौर पर थोड़े समय के लिए उन स्थानों पर जाकर मनोरंजन करते हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए बात कर लेता हूं, मैं दिल्ली में रह रहा हूं, अब मैं पर्यटन के लिए कहाँ चला जाऊंगा? हिमाचल प्रदेश चला जाऊंगा और अब ये मेरा कार्य स्थल है और यहाँ पे मैं पर्यटन के उद्देश्य से गया हूँ, तो यहाँ पे जाके थोड़े समय को या दिन को एंजॉय करूंगा और फिर वापस अपने कार्यस्थल पे लौट आऊंगा। तो ये हमारा पर्यटन कहलाता है। अगला पॉइंट हमारा कहता है पर्यटन सेवा को प्रभावित करने वाले कारक, मतलब कौन-कौन से ऐसे फैक्टर हैं जो पर्यटन सेवा को प्रभावित करते हैं। तो मांग सबसे पहले आता है। विगत शताब्दी से अवकाश के लिए पर्यटन की मांग तीव्रता से बढ़ी है। उच्च जीवन स्तर तथा बढ़े हुए आराम के समय के कारण अधिक लोग विश्राम के लिए पर्यटन पर जाते हैं। लोग आजकल बड़ी-बड़ी कंपनियों में, बड़े-बड़े उद्योगों में, बड़े-बड़े कारखानों में अवकाश की मांग करते हैं कि उन्हें क्या करना है, उन्हें पर्यटन के लिए जाना है, उन्हें घूमने के लिए जाना है। तो ये पहला ऑप्शन है, विकल्प है यहाँ पे। और दूसरा है परिवहन। परिवहन सुविधाओं में सुधार के कारण पर्यटन क्षेत्रों का अधिक विकास हुआ है। पहले से अभी के अगर पर्यटन की बात कर ले तो बहुत ज्यादा विकसित हुआ है, क्योंकि हर जगहों पे सड़क है, हर जगहों पे गाड़ियां हैं, हर जगहों पे रेलवे स्टेशन है, जिससे आने जाने में काफी सुविधाएं प्राप्त होती है। उदाहरण के लिए वायु परिवहन की बात कर ले, विश्व के सभी पर्यटन स्थलों से इसको जोड़ दिया गया। आप जब चाहो जहां चाहो जा सकते हो। तीसरे नंबर पे आता है जलवायु। कुछ ठंडे देशों के पर्यटकों को गुनगुनी धूप में कुलीनों पर मौज मस्ती करने की इच्छा होती है। मतलब कि अब कई बार कई लोगों को क्या होता है कि बहुत सारे बर्फीले जगह पर जाने का मन होता है, कुछ लोगों को गर्म जगहों पे भी जाने का मन होता है, तो वो अपने हिसाब से जलवायु के हिसाब से लोग पर्यटन करते हैं। भूमध्य सागरीय क्षेत्रों में पर्यटन के लिए एक महत्व, एक महत्वपूर्ण कारक है, जिसलिए लोग यहाँ पे जाना चाहते हैं। अगला पॉइंट हमारा है भूदृश्य। कुछ लोग मनोरम मनोहर पर्यावरण में छुट्टियां बिताना पसंद करते हैं। इसके लिए पर्यटक पर्वतों, झीलों, दर्शनीय समुद्र तटों और मनुष्य द्वारा पूर्ण रूप से अपरिवर्तित भूदृश्यों को चुनते हैं, जहाँ पे लोग जाकर, बहुत सारे भारत में भी ऐसे जगह हैं जहाँ पे बहुत सारे ऐसे झील हैं, पर्वत है, समुद्र तट है, तो यहाँ पे लोग जाकर छुट्टी बिताना पसंद करते हैं। अगला पॉइंट है इतिहास एवं कला। प्राचीन काल के इतिहास से संबंधित स्थल एवं पुरातात्विक महत्व के भवन पर्यटकों के लिए आकर्षक स्थल होते हैं। कई बार ऐसा होता है ना कि राजा के किला देखने का मन हो गया, राजस्थान चले गए, पहले के बहुत पुराने पुराने किला देख रहे हैं, लाल किला देख रहे हैं, ताजमहल देख रहे हैं, तो ये सब इतिहास एवं कला ही है जहाँ पे लोग जाके छुट्टियां बिताने की कोशिश करते हैं। इसका अगला पॉइंट है संस्कृति और अर्थव्यवस्था। देखिए, मानव जातीय और स्थानीय रीतियों को पसंद करने वाले को पर्यटन लुभाता है। घरों में रुकना एक लाभदायक व्यापार बनकर उभरा है, मतलब जिसे हम होम शेयरिंग वगैरह भी कहते हैं। जैसे गोवा में हेरिटेज होम्स है, यहाँ पे लोग घरों में ही लोगों को रोकते हैं, उनकी सेवा करते हैं, खान पान करवाते हैं। कर्नाटक में मेडिकेरे और कुर्ग जगह जगह जो है, यहाँ पे भी लोगों को घर में ही रोका जाता है, घर जैसा माहौल होता है, वो वहाँ पे एंजॉय करते हैं। तो ये संस्कृति और अर्थव्यवस्था के बारे में था। अब हम अगर बात चतुर्थ क्रियाकलाप के बारे में करें तो ये बहुत ही विशिष्ट तथा जटिल प्रकार के क्रियाकलाप है, जिनका संबंध ज्ञान से संबंधित क्रियाकलापों से होता है, जैसे शिक्षा, सूचना, शोध के विकास। चतुर्थक शब्द से मतलब क्या है, तात्पर्य क्या है कि उन उच्च बौद्धिक व्यवसायों से जिसका दायित्व चिंतन, शोध तथा विकास के लिए नए विचार देना होता है। तो ये हमारा चतुर्थ क्रियाकलाप में है। इसमें ना ज्यादातर अपने दिमाग की उपज से व्यवसाय के बारे में बताया जाता है, चिंतन करके बताया जाता है। तो अब हम संचार के बारे में बात कर लेते हैं। एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक जानकारी पहुंचाने की व्यवस्था को संचार कहते हैं। बड़ा सिंपल सा शब्द में बताया गया है। यदि अगर आप एक जानकारी को दूसरे व्यक्ति तक पहुंचा रहे हैं तो यही हमारा संचार कहलाता है। संचार विकास और जीवन स्तर सुधार में अहम भूमिका निभाता है। ये हमारा काफी महत्वपूर्ण भी है और वीवीआई है, क्योंकि एग्जाम में पूछे जाने की संभावना है कि संचार किसे कहते हैं। अब हम संचार के प्रकार के बारे में जान लेते हैं। संचार के प्रकार में सबसे पहले संचार है एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति के बीच जो जानकारी का आदान प्रदान, मतलब आना और जाना होता है, ये क्या कहलाता है? संचार कहलाता है। जैसे मोबाइल हो गया इसका उदाहरण, पत्र हो गया। दूसरा है जनसंचार। जनसंचार एक स्रोत से अनेक व्यक्तियों के बीच जानकारियां पहुंचाने की प्रक्रिया को हम जनसंचार कहते हैं, ज-, मतलब जनता के द्वारा पहुंचाया गया संचार। जनसंचार के साधन में टीवी है, रेडियो है, इंटरनेट है, इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर, लिंक्डइन, ये सारी चीजें आती है। तीसरे नंबर पे है ज्ञान आधारित बाह्य तोरण, मतलब केपीओ, या सूचना प्रेरित ज्ञान का बाहरी एक स्तर है जिसमें विशेषता किसी विशिष्ट ज्ञान या किसी कौशल की आवश्यकता होती है, स्किल्स की आवश्यकता होती है। इसमें उच्च श्रेणी के कुशल कर्मी संलग्न होते हैं। नॉर्मली ज्यादातर लोग इसमें सॉल्व मतलब काम नहीं कर सकते, इनके काम करने वाले वर्कर को अच्छी ट्रेनिंग दी जाती है। लर्निंग, अनुसंधान और विकास क्रियाएं जैसे कि इसके उदाहरण के रूप में जाना जाता है। अब ई लर्निंग की अगर बात कर लो तो ई लर्निंग, अब जैसे कि अब मैं ही आपको पढ़ा रहा हूं तो ऐसे तो सभी आपको नहीं पढ़ा सकते ना, इसके लिए खास स्किल्स की जरूरत होती है, खास नॉलेज की आवश्यकता होती है। तो यही हमारा केपीओ के रूप में जाना जाता है। अब हम बात कर लेते हैं होम शेयरिंग के बारे। किसी कंपनी द्वारा अपने काम करने वाले लोगों को घर बैठकर काम करने की सुविधा प्रदान करना ही होम शेयरिंग है। यह सूचना प्रक्रमण क्षेत्र से संबंधित व्यवसाय जो इंटरनेट से जुड़े होते हैं उसमें अधिक प्रचलित है। देखिए इसके एग्जाम्पल के रूप में मैं आपको समझा देता हूं कि अभी हाल फिलहाल में जब कोरोना हुआ था तो आपने देखा था कि बड़ी-बड़ी जो आईटी कंपनी थी वो अपने वर्करों को क्या बोला कि आप वर्क फ्रॉम होम करें, अपने घर से ही काम करें और घर से वो काम, अभी भी कई सारे कंपनियों में अभी तक वर्क फ्रॉम होम ही चल रहा है, क्योंकि इससे ना बड़ी-बड़ी कंपनियों को काफी फायदा है, उनको खर्चे कम हो गए हैं, उनको ज्यादा सैलरी नहीं देना पड़ रहा और घर पे व्यक्ति अगर काम कर रहा है तो समझो कि वो 24 घंटा काम कर रहा है। तो ये अब हम श्रृंखला भंडार के बारे में बात कर लेते हैं। एक भंडार चलाने के अनुभवों को अन्य भंडार पर लागू करके अनेक जगह अपने व्यापारिक प्रतिष्ठान चलाना क्या होता है, श्रृंखला भंडार कहलाता है। वीवीआई पॉइंट रहेगा श्रृंखला भंडार, इसे सही तरीके से देख लीजिए। अब हम बात कर लेते हैं अंकीय विभाजन। तो देखिए सूचना और संचार प्रौद्योगिकी जो है, अभी के समय में सूचना और संचार प्रौद्योगिकी पर आधारित विकास से मिलने वाले अवसरों का वितरण पूरे ग्लोब पर असमान रूप से वितरित होता है, मतलब एक समान से तो वितरित नहीं होता। सूचना और संचार प्रौद्योगिकी तब तक सभी देशों में समान पहुंच नहीं है, विकसित देश इस दिशा में आगे बढ़ गए हैं जबकि विकासशील देश पिछड़ गए हैं। इसी को हम अंकीय विभाजन के रूप में जानते हैं। ये भी आपका वीवीआई पॉइंट रहेगा क्योंकि आज से पिछले साल से पिछले साल वाले एग्जाम के फाइनल पेपर में इस प्रश्न को पूछा गया था कि अंकीय विभाजन से आप क्या समझते हैं। अगला पॉइंट हमारा है देशों के भीतर अंकीय विभाजन। देखिए देशों के भीतर भी अंकीय विभाजन दिखाई देता है। उदाहरण के लिए भारत और रूस के अलग-अलग भागों में इस प्रौद्योगिकी के विकास में काफी अंतर पाया जाता है। देश के बड़े-बड़े नगरे, महानगर सूचना और संचार प्रौद्योगिकी भरपूर सुविधाएं उपलब्ध है, जबकि ग्रामीण और दुर्गम क्षेत्र में सुविधाएं वंचित है। आज भी अगर हम भारत की बात कर लें तो मैं अगर दिल्ली में रहता हूं तो मैं जानता हूं कि दिल्ली में बहुत सारी सुविधाएं हैं, ठीक है, लेकिन आज भी मेरा जहां गांव है वहां गांव पे ये सारी सुविधाएं नहीं है। ये सारी सुविधाएं क्या मतलब जो मूलभूत चीजें चाहिए ना, जो मतलब जरूरी है, वो चीजें अवेलेबल नहीं है। आज तो मैं आपको यहाँ से पढ़ा रहा हूँ, अगर मुझे यही चीज अगर गांव से करना होता तो मैं कभी नहीं पढ़ा पाता, क्योंकि वहां पे इंटरनेट की सुविधा नहीं है।
आप कॉलिंग कर सकते हो, कॉलिंग भी आपको घर से निकल के करना पड़ेगा, बाहर निकल के करना पड़ेगा। जैसे आप शहर में हो अभी दिल्ली में, और यहाँ पे बैठे-बैठे आप घरों के अंदर से भी कॉलिंग कर लेते हो, बेड पर से कॉलिंग कर लेते हो। आज भी हमारे गाँव में ये सुविधा नहीं है। तो यही मैं कह रहा हूँ कि देश के भीतर भी अंकीय विभाजन है, जो चीजें शहरों महानगरों में मिल रही है वो गांव आज उससे वंचित है। इस तरह से आपने देखा class twelfth geography chapter 7, जिसका नाम था तृतीयक और चतुर्थ क्रियाकलाप, यहाँ पे समाप्त हो गया है। आशा करता हूँ वीडियो में दी गई जानकारी आप सभी को पसंद आया होगा। यदि जानकारी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी प्रकार के एजुकेशनल वीडियो आपको हमेशा प्राप्त होता रहे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।